हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं कि स्टैटिस्टिक्स में डेटा एनालिसिस जो है वो दो, हमने कहा कि स्टैटिस्टिक्स के दो हिस्से हैं, एक डिस्क्रिप्टिव है और एक इन्फ्रेंशियल है। इससे पिछले मॉड्यूल में हमने डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स के बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू की। अब हम इस मॉड्यूल इस वाले मॉड्यूल में हम इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स के एक कंपोनेंट यानी टेस्ट ऑफ डिफरेंस पे बात करते हैं। मैंने आपसे पहले अर्ज़ की पिछले मॉड्यूल्स में कि इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स से मुराद है कि आप डाटे को इस्तेमाल कर कर के कोई इन्फ्रेंस ड्रॉ करना चाहते हैं जो इन्फ्रेंसेस दो नौइयत के हो, हो सकते हैं। इन्फ्रेंसेस स्टैटिस्टिक्स में एनालिसिस की रेफरेंस से देखा जाए तो या वो डिफरेंस से रिलेटेड हो सकते हैं या वो एसोसिएशन से मुतल्लिक हो सकते हैं। आप किसी भी दो सेट ऑफ डाटा के दरमियान या फ़र्क देख सकते हैं या उनका आपस में ताल्लुक़ देख सकते हैं। इसमें जो टेस्ट डिफरेंस के हैं वो मैंने आपके सामने इस स्लाइड में रखे हैं। आप सिर्फ उस जो सेकंड कॉलम है इसका उसको देखेंगे, बाकी जो एसोसिएशन वाले हैं उनको हम इससे अगले मॉड्यूल में देखेंगे। आप देखिए कि टेस्ट ऑफ डिफरेंस में हमने लिस्ट किया काई स्क्वायर, टी टेस्ट है, ब्रैकेट में जी टेस्ट भी लिखा हुआ है, नीचे इनोवा है और फिर इनोवे की इकसाम है और मिनोवा भी लिखा हुआ है नीचे। ये तमाम नाम आपने यकीनन मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ टाइम पे अपने कोर्सेज में पढ़े होंगे। टेस्ट ऑफ डिफरेंस इसके अलावा भी होंगे, लेकिन जो हम एजुकेशन में अमूमन इस्तेमाल करते हैं वो अमूमन इसी नौइयत के हैं और यहीं पे ख़त्म होते हैं। इसके बियॉन्ड जाने की ज़रूरत हमें कम पड़ती है। इसमें काई स्क्वायर टेस्ट हैं, ये नॉमिनल डाटा पे इस्तेमाल होते हैं। अगर आप जिन वेरिएबल्स के दरमियान डिफरेंस देखना चाहते हैं, अगर वो वेरिएबल का जो डाटा है वो नॉमिनल नेचर का है तो आप उस पर जो टेस्ट अप्लाई करेंगे वो काई स्क्वायर होगा। तो काई स्क्वायर एक फैमिली ऑफ टेस्ट है जी, एक टेस्ट का नाम नहीं है। इसके अंदर बहुत सारे टेस्ट होते हैं जिन सबका ही नाम एक हमने काई स्क्वायर रखा है और आगे उसके कुछ लिखा होता है टेस्ट के नाम से, जिससे आप इसको डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं। लेकिन हम इस काई स्क्वायर पूरी एक नॉन पैरामेट्रिक स्टैटिस्टिक्स जिसको आप कहते हैं, या जो हम कह लें जो नॉमिनल डाटा पे अप्लाई होती है या लेस रिप्रेजेंटेटिव सैम्पल से जो डाटा आ रहा होता है उससे होती है, छोटे सैम्पल से होती हैं, उनके ऊपर हम ये, ये टेस्ट अमूमन अप्लाई करते हैं। इसके अलावा सबसे पॉपुलर टर्म जो हम टेस्ट ऑफ डिफरेंसेस में हम अपने एजुकेशन में देखते और इस्तेमाल करते हैं वो टी टेस्ट है।
और टी टेस्ट के अंदर फिर आगे तीन तरह के टी टेस्ट होते हैं। टी टेस्ट बुनियादी तौर पे आपने दो मीन्स को, यानी आपके पास कंपैरिजन करना है, डिफरेंस निकालना है एक ग्रुप ऑफ मीन और दूसरे ग्रुप ऑफ मीन के दरमियान। मिसाल के तौर पे मैं देखना चाहता हूँ कि मैंने क्लास में एक टेस्ट लिया है स्टूडेंट्स का और उसमें लड़कियाँ भी थीं और लड़के भी थे, और मुझे एंड पे देखना है कि लड़कों और लड़कियों की परफॉर्मेंस में क्या डिफरेंस है, उनका कंपैरिजन देखना है। तो एक ग्रुप मेरे पास लड़कों का है, एक लड़कियों का है। लड़कों ने भी टेस्ट दिया था, उनका भी एवरेज स्कोर आ जाएगा, लड़कियों ने भी टेस्ट दिया था, उनका भी एवरेज स्कोर आ जाएगा। इन दोनों के एवरेज स्कोर्स को कंपेयर करना चाहता हूँ, तो इसके लिए भी टी टेस्ट इस्तेमाल होगा। और इनमें से कौन सा है जिसको आप कहते हैं independent sample T test. Independent sample से यहाँ क्यों कहा कि आपने अपना सैंपल एक लिया, उस सैंपल में लड़कियाँ भी थीं लड़के भी थे, तो आपने उस सैंपल को अंदर लोगों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, लड़कियों का अलहदा ग्रुप बना दिया और लड़कों का ग्रुप, यानी एक लार्जर सैंपल को दो छोटे सैंपल में तकसीम किया। और तकसीम करते वक्त ये उसमें क्या चीज़ मुनफरिद है कि जो लड़ बंदा एक ग्रुप में आएगा, यानी जो लड़कियों के ग्रुप में आ गया वो लड़कों के ग्रुप में नहीं होगा, और जो लड़का लड़कों के ग्रुप में है वो लड़कियों के ग्रुप का मेंबर नहीं हो सकता। दो ग्रुप बने, दोनों यूनिक ग्रुप्स हैं, इनकी मेंबरशिप ओवरलैप नहीं करती, दो अलहदा ग्रुप बन गए। अब मैंने लड़कियों, फ़र्ज़ कर लें पच्चीस की क्लास थी, दस लड़कियां थीं, तो दस लड़कियों के टेस्ट लिए उनके स्कोर्स की एवरेज निकाल दी। उसके बाद पंद्रह लड़के थे, उनका टेस्ट के स्कोर लिए और उसकी एवरेज निकाल दी, मीन निकाल दिए, और इन दोनों मीन्स के दरमियान मैंने कंपैरिजन करना है तो इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट होगा। वन सैंपल टी टेस्ट कब होता है? जब मैं अपने सैंपल को, यानी मैं अपनी क्लास को जिसका मैंने टेस्ट लिया था उसको ग्रुप में नहीं डिवाइड करता, वो पूरे का पूरा एक ग्रुप है उसका, लड़के लड़कियां सब इकट्ठे थे, मैंने अपनी क्लास का एक मीन निकाल लिया और फिर मैं कंपैरिजन करना चाहता हूँ कि जो पिछले साल मेरे पास क्लास पढ़ रही थी इसी लेवल पे, उसके मीन में और इसमें क्या फ़र्क है। तो देखिए, आप अपनी रिसर्च में आपने जो डाटा लिया वो आपने अपने ग्रुप से लिया, जो दूसरा नंबर है मीन का वो पिछले साल का रिकॉर्ड में से निकालेंगे आप नंबर, उसको आप कहते हैं कट पॉइंट या जो भी, सॉरी कट स्कोर या जो भी आप कह लेते हैं, नाम मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर में मुख्तलिफ हैं, लेकिन एक मीन आपके ग्रुप से आया और एक मीन कहीं और से। एक और मिसाल ले लेते हैं, जैसे हाइट का कंपैरिजन है, तो मैं कहता हूँ यार मेरे क्लास जो है टेंथ, इसके बच्चों की हाइट और नेशनल एवरेज हाइट इस एज के बच्चों की मैं आपस में कंपेयर करना चाहता हूँ। आप अपनी क्लास के बच्चों की हाइट तो एवरेज निकाल लेंगे, नेशनल एवरेज हाइट इस एज में कितनी होती है ये आप किसी डेटाबेस से लेंगे, ये आप खुद नहीं कैलकुलेट करते। तो वहाँ से मीन एक लिया और दूसरा मीन अपने ग्रुप से निकाला, इन दोनों के दरमियान अगर मीन्स के दरमियान डिफरेंस देखना होगा तो आप वन सैम्पल टी टेस्ट इस्तेमाल करते हैं। पेयर सैम्पल टी टेस्ट कब इस्तेमाल होता है? हैं अब भी दो मीन्स ही, लेकिन पेयर सैम्पल का मतलब है एक ही शख्स के दो मीन्स हैं। मसलन आप एक्सपेरिमेंटल स्टडी करते हैं, स्टडी करने से पहले मैं लोगों की वोकेबलरी लर्निंग को देख रहा हूँ, तो स्टडी शुरू करने से पहले मैंने एक टेस्ट लिया जिससे मुझे पता चला इनकी वोकेबलरी कैसी है, उसका एक एवरेज स्कोर आ गया। मैंने उनको दो तीन महीने वोकेबलरी सिखाई और दो तीन महीने बाद उनका एक और टेस्ट ले लिया, उसको पोस्ट टेस्ट का। तो मेरे पास अब स्टूडेंट वन का प्री टेस्ट भी है, पोस्ट टेस्ट भी है, स्टूडेंट टू का भी प्री टेस्ट है और पोस्ट टेस्ट है। हर स्टूडेंट का प्री टेस्ट का स्कोर भी है, पोस्ट टेस्ट का। मैं उनके प्री टेस्ट के स्कोर को पोस्ट टेस्ट के स्कोर के एवरेज से कंपेयर करना चाहता हूँ। अब इसका मतलब है मेरे पास हर इंडिविजुअल जो मेरे सैंपल में था उसकी दो इंफॉर्मेशंस मेरे पास हैं, एक प्री टेस्ट की इंफॉर्मेशन और फिर उसी की पोस्ट टेस्ट की। तो हर बंदे का एक पेयर ऑफ इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, तो मैंने उन दोनों को कंपेयर कर लिया आपस में। तो मैं तो इसके लिए जो मुझे टेस्ट चाहिए वो है पेयर सैंपल टी टेस्ट। इसके बाद आगे जो दूसरी फैमिली ऑफ टेस्ट है जिसको टेस्ट ऑफ डिफरेंस कहते हैं, ये इनोवा के नाम से, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। इसी जैसे टी टेस्ट की तीन इकसाम थी, उसी तरह इनोवा की भी आगे तीन तरह की ऑप्शंस हैं। वन वे इनोवा है, टू वे इनोवा है, और फिर इसके बाद आगे मिनोवा भी आ जाता है। मिनोवा एक अलहदा किस्म है, इसमें से इसको इस चार्ट में थोड़ा सा उससे अलहदा करके देखना है। वन वे इनोवा फ़र्क क्या है? बेसिकली टी टेस्ट में और इनोवा में डिफरेंस ये है कि जब आप दो मीन्स को आपस में कंपेयर करना चाहें तो आप टी टेस्ट यूज़ करते हैं। जब आपके पास कंपेयर किए जाने वाले मीन्स जो हैं उनकी तादाद दो से ज़्यादा हो जाती है तो आप पे इनोवा इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैंने जेंडर की बुनियाद पे लोगों की अचीवमेंट को कंपेयर करना था, तो जेंडर के दो ग्रुप थे ना, आपने अपने सैंपल को दो हिस्सों में तकसीम किया, मेल फीमेल, तो दो ग्रुप्स में फ़र्क देखना था तो टी टेस्ट। अब फ़र्ज़ कर लें मैं जेंडर की बुनियाद पे नहीं देखना चाहता, मैं उनके रिलीजन की बुनियाद पे उनकी अचीवमेंट में फ़र्क देखना चाहता हूँ, या मैं उनके जो है डिवीजन्स की बुनियाद पे कि जो स्टूडेंट मेरे पास आए उनमें फ़र्स्ट डिवीजनर कितने थे, सेकंड डिवीजनर थे, थर्ड डिवीजनर थे। मैं देखना चाहता हूँ यार फर्स्ट डिवीजनर की और सेकंड डिवीजनर और थर्ड डिवीजनर की मेरे कोर्स में परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क है।
तो अब मैं अपने ग्रुप को तीन हिस्सों में डिवाइड कर रहा हूँ, first divisioner, second divisioner, third divisioner. तो आपके पास फर्स्ट डिविजनर्स के ग्रुप का मीन, सेकंड के मीन, थर्ड डिविजनर्स के ग्रुप का मीन, तीनों मीन्स में फ़र्क देखना है। तो अब टी टेस्ट नहीं लगाऊंगा, अब उसकी जगह वन वे इनोवा लगा दूंगा। यानी जब भी मीन्स की तादाद दो से ज़्यादा हो गई तो आप इसके ऊपर इनोवा लगाते हैं। अब भी इसी तरह आगे फिर डिस्क्रिप्शंस हैं जो कि तफसील में जाने का वक्त नहीं है इस मॉड्यूल में, ना ही इस कोर्स के स्कोप में आता है। यहाँ सिर्फ आपको इन टर्मिनोलॉजी से इंट्रोड्यूस करना जो है वो मेरा मकसद है। तो अदरवाइज़ ये टॉपिक तफसीलन आपको डाटा एनालिसिस के कोर्स में पढ़ने होंगे। यहाँ सिर्फ इनकी कॉन्सेप्ट आपके ज़हन में डालने हैं ताकि जब आप डाटा एनालिसिस के कोर्स में जाएं तो आपको ये अजनबी लफ्ज़ ना लगें, आप इनके बारे में पढ़ना चाहें तो आपको इन लफ्ज़ों से शनासाई हो।